इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में आवाज़ नहीं आ रही है, Sound nahi aaraha hai, कोई भी गाना सुनते वक्त, कोई भी वीडियो देखते वक्त, किसी भी ब्राउज़र में, किसी भी मीडिया प्लेयर में आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें। वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप विंडो बटन पर आ जाएं, विंडो बटन दबा लें या फिर स्टार्ट बटन पर क्लिक कर लें माउस से, और यहाँ पर सर्च का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ आपको सर्च करना है ट्रबल शूटर। इस तरीके से ट्रबल शूटर सेटिंग्स सर्च कर लें और आपको यहाँ पर ट्रबल शूट्स सेटिंग्स मिल जाएगी। क्लिक करें और ओपन कर लें। अब आपको ये पेज ओपन होगा और तीन ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएंगे आपको। तो लास्ट वाले अदर ट्रबल शूटर पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन। तो हमें आवाज़ में, ऑडियो में प्रॉब्लम आ रही है, प्लेइंग ऑडियो में, तो हमें प्लेइंग ऑडियो वाले रन पर क्लिक करना है और इसे होने देना है। ये प्रॉब्लम देखेगा कि आपके लैपटॉप में प्रॉब्लम क्या है, खुद से देखेगा कि प्रॉब्लम क्या है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब आपके किस चीज़ में प्रॉब्लम आ रही थी, तो स्पीकर में। स्पीकर सेलेक्ट करें और नेक्स्ट कर दे। यहाँ पर आपको turn off sound effect and enhancement का ऑप्शन को ऑफ करने बोलेगा, तो आप इसे यस करें और ये खुद से आपकी प्रॉब्लम देख के उसे सही कर देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर फिक्स्ड हो चुका है। उसको प्रॉब्लम क्या-क्या मिली थी, ऑडियो डिवाइस is disable, तो आपका ऑडियो डिवाइस डिसेबल था, और दूसरी प्रॉब्लम थी audio device isn't set as default, default में भी सेट नहीं था, तो उसने खुद से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है। अब आपको यहाँ पर इसे क्लोज़ करना है, हर चीज़ को क्लोज़ कर दीजिए। अब आप कोई भी वीडियो देखिए, वीडियो चला के देखिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।